हेलो गाइस, कैसे हैं आप? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। सो गाइस, अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखना और इसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया guys, please subscribe my channel for latest share market video. अब मेरे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। वहाँ पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जो भी आपकी क्वेरी हो डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। सो गाइस, हम इस वीडियो में बात करेंगे Bharti Airtel लिमिटेड, जो कि ज़बरदस्त कंडीशन में आज एक बड़ी न्यूज़ अनाउंस हुई है। वो न्यूज़ क्या है, जो कि हर किसी को वेट है उस न्यूज़ का। ऑफ कोर्स काफ़ी ज़बरदस्त न्यूज़ है Bharti Airtel को लेके, जिसकी वजह से आज काफ़ी ऊपर भी गया था। पाँच सौ सतहत्तर रुपये आज का हाई है। लो की बात करें तो पाँच सौ चौंसठ रुपये आज का लो है। बावन हाई की बात करें तो छः सौ तेईस रुपये इसका बावन हाई है। लो की बात करें तो तीन सौ इकसठ रुपये पचहत्तर पैसे इसका बावन वीक लो है। मैक्सिमम की बात कर लेते हैं गाइज, तो ऑफ कोर्स गाइज टोटली पीक पर है जो इसका बावन वीक हाई है वहीं इसका मैक्सिमम है और काफ़ी ज़बरदस्त कंडीशन है अगर Bharti Airtel की बात करें तो। इवन आफ्टर जो, जो एनालिस्ट अभी भी ये बोल रहे हैं कि इवन जो इसका प्राइस एट प्रेजेंट वो कुछ भी नहीं है। इवन जो एट प्रेजेंट जो, जो प्राइस है जो Bharti Airtel का वो पीक पर नहीं है। सो गाइज काफ़ी ज़बरदस्त कंडीशन है। इसके फाइनेंशियल का डिस्कशन करें तो ऑफ कोर्स इसका जो फाइनेंशियल है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। अभी एट प्रेजेंट जो कंडीशन है वो काफ़ी ज़बरदस्त है, बट इसका जो लास्ट क्वार्टर का जो रिजल्ट है वो का, वो इवन डाउन गया था क्योंकि इसका एजीआर वगैरह का इशू चल रहा है। तो गाइज इसके एजीआर का अगर मैं बात करूँ तो ऑफ कोर्स एक मैंने न्यूज़ बताई थी कि एजीआर के लिए Bharti Airtel, Vodafone Idea plus Tata tele services तीनों सुप्रीम कोर्ट गए हुए हैं ऑलरेडी, जो कि रिकैलकुलेशन ऑफ एजीआर के लिए उन्होंने अ, सुप्रीम कोर्ट में अपील की हुई है वहाँ पर। अ, तो गाइज उसका ऑफ कोर्स उसका वहाँ से एक न्यूज़ आनी बाकी है। प्लस इसके अ, अगर आज की न्यूज़ की बात करें तो Bharti Airtel की वो भी ज़बरदस्त न्यूज़ है। तो गाइज डायरेक्टली उस न्यूज़ पर ही चलते हैं। सो काफ़ी अच्छी न्यूज़ है, काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ है। आप ये देखिए, Airtel and Qualcomm to collaborate for 5G in India. So guys 5G जो कि हर किसी को वेट है कि 5G आए यहाँ पर और जो नेटवर्क है और जो इंटरनेट की स्पीड है वो और भी तेज़ हो। मीन्स कि क्योंकि जो मिलता है उसमें उस ऐसे एक्सपेक्टेशन ऐसी हो जाती है कि उससे कुछ ज़्यादा ही चाहिए। जो अभी एट प्रेजेंट मिला हुआ है उससे उस जो एक्सपेक्टेशन दिन भर दिन बढ़ती जाती है। तो गाइज उसी को लेके ही ऑफ कोर्स जो फोर जी से अभी ऐसे लगता है कि यार काफ़ी स्लो है, अभी फाइव जी आना चाहिए। तो गाइज उसी को लेके एक न्यूज़ है कि Bharti Airtel और Qualcomm दोनों कोलेबोरेट कर रही है five G India, five G के लिए India में। Bharti Airtel India's premier communication solution uh, provider and Qualcomm Technology Inc today announced their collaboration for accelerating 5G in India. Recently, Air, Airtel became India's first telco to demonstrate 5G over a live commercial network in the city of Hyderabad. So guys, ये काफ़ी ज़बरदस्त न्यूज़ है जो कि पहली कंपनी है, पहले टेलीकॉम कंपनी है जो कि 5G उसने डेमोन्स्ट्रेट किया है, जो कि सिटी ऑफ हैदराबाद में। तो गाइज काफ़ी अच्छी न्यूज़ है ये जो कि Bharti Airtel और एयरटेल और Qualcomm के बीच का जो कोलैबोरेशन है उसको लेके Airtel partner with Qualcomm for accelerating 5G services in India. So guys ये न्यूज़ हर जगह फ्लैश हो रही है और काफ़ी ज़बरदस्त न्यूज़ है, ये आप खुद देख सकते हैं। प्लस अगर 5G in India, Airtel announces collaboration with Qualcomm to speed up roll out. So guys tel telecom major tel Bharti Airtel and uh, Qualcomm Technology INC on Tuesday announces their collaboration for accelerating 5G in India. So काफ़ी ज़बरदस्त न्यूज़ है ये। ये देखिए, Telecom uh, major Bharti Airtel and Qualcomm Technology INC on Tuesday announces their collaboration for accelerating 5G in India. Recently, Airtel became India's first telco to demonstrate uh, 5G over a live commercial network in the city of Hyderabad. And uh, Airtel statement said that uh, uh, through its network vendors and uh, device partner, the telecom will utilize the Qualcomm 5G RAN uh, platforms to roll out a virtualized and op- open RAN uh, based 5G network. Airtel, as a board member of uh, the O-RAN Alliance, is committed to uh, driving the success of O-RAN and is uh, working with the Qualcomm technology to explore and implement uh, the O-RAN appro- approach for India, it said. Flexible and uh, scalable arch- architecture of uh, O-RAN will create new opportunities for small and medium-sized business uh, to become uh, viable players in the deployment of 5G network, networks, it added. In addition, Airtel and Qualcomm Technology will collaborate to enable a wide range of use uh, cases, including 5G fixed uh, wireless access uh, that is designed to deliver broadband uh, connectivity at gigabit speed to homes and businesses. This collaboration also aims to allow a faster rollout of uh, broadband services in a cost-effective and expeditious manner across India for last mile connectivity challenges. Airtel 5G solutions, including FWA services, will be able to deliver multiple gigabit internet speeds wirelessly to customer and open a wide range of innovations, said the statement. Uh, Randeep Sekhon, CTO Bharti Airtel, said, with Airtel's integrated service portfolio and Qualcomm technology 5G leadership, we will be well placed uh, to usher India into the Next era of higher fast and ultra low latency digital connectivity. Rajan Vagadia, Vice President, Qualcomm India Private Limited and President Qualcomm India, said they, there is a compelling uh, case to accelerate the rollout of 5G networks in India as it will help fast track the country's socio-economic growth and development. We are pleased to be working with Airtel and we are excited by the opportunity ahead. He added that the collaboration is expected to play a critical role in Airtel plan to add 5G network coverage and capacity where and when it is needed the most. So guys, काफ़ी ज़बरदस्त न्यूज़ है ऑफ कोर्स, जो कि Qualcomm को लेके अगर बात करें तो ऑफ कोर्स Qualcomm की कंडीशन है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। अगर Qualcomm के शेयर की बात करें तो ऑफ कोर्स आप खुद देख सकते हैं कि Qualcomm किस का जो शेयर प्राइस है वो कहाँ पर अभी एट प्रेजेंट है। ऑफ कोर्स जो इसका जो जो प्राइस है वो 140 यूएसडी का प्राइस है। ऑफ कोर्स जो कि सेमीकंडक्टर कंपनी है और काफ़ी ज़बरदस्त कंडीशन है इसकी भी। अगर बात करें तो 140 यूएसडी आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 140 यूएसडी कितने का प्राइस होगा अगर आईएनआर में कन्वर्ट करें तो। इसके अलावा अगर आप Bharti Airtel की बात करें तो ऑफकोर्स जो Bharti Airtel है वो आप खुद देख सकते हैं कि जो Bharti Airtel है वो अक्टूबर से लेके और अभी तक जो कि 19 फरवरी तक 48% इंक्रीज हुआ है। Analyst believes rally not over yet, अभी भी ये ऊपर नहीं है गाइस। तो ये भी ऑफ कोर्स देखने जो कि ऑफ कोर्स ये काफ़ी ज़बरदस्त चीज़ है जो कि एनालिस्ट अभी भी ये बोल रहे हैं कि इसका प्राइस है वो अभी पीक पर नहीं है। In the fiscal third quarter Bharti Airtel bounced report reporting a net profit of rupees 854 crore against a net loss in the same period last year. So guys काफ़ी ज़बरदस्त कंडीशन है Bharti Airtel की बात करें तो, और काफ़ी स्ट्रॉन्ग सिचुएशन है। सो गाइज Bharti Airtel को थोड़ा सा ऑफ कोर्स नीचे, हमें नीचे ही ट्राई करना होगा। मैं हर बार मैं आपको बोलता हूँ कि नीचे ही ट्राई करें, क्योंकि अब भारती या एक न्यूज़ और थी जो कि एटीन्थ ऑफ फैब को न्यूज़ आई थी, Bharti Airtel says keen on acquiring 20% stake in Bharti tele telemedia. So guys telemedia में 20% का स्टेक एक्वायर किया था भारत Bharti Airtel ने। सो, काफ़ी ज़बरदस्त न्यूज़ आ रही है, इवन बैक टू बैक काफ़ी सारी न्यूज़ आ रही है। सो गाइज Bharti Airtel को ट्राई कर सकते हैं, थोड़ा सा नीचे ट्राई करें, then that will be excellent for you. So guys इसके अलावा अगर भारती ये Airtel share rises after Mittal outlines plans for big digital play. So guys एक न्यूज़ ये थी। सो गाइज काफ़ी सारी बैक टू बैक काफ़ी सारी न्यूज़ आ रही हैं। सो गाइज Bharti Airtel को ट्राई कर सकते हैं। इसके टारगेट की बात करें तो ऑफकोर्स कोटक इंस्टीट्यूशनल इक्विटीज़ ने इसका टारगेट सेट किया है, वो सात सौ दस रुपये टारगेट सेट किया है। सो, इसके अलावा अगर मोतीलाल ओसवाल की बात करें तो मोतीलाल ओसवाल ने इसका टारगेट सात सौ बीस रुपये सेट किया है, जो कि काफ़ी लंबा नहीं है, पाँच दिन पहले ही इसका टारगेट सेट हुआ है मोतीलाल ओसवाल की तरफ से सात सौ बीस रुपये। सो गाइज क्योंकि मार्केट पीक पर है, ऑफ कोर्स मार्केट को हम इग्नोर नहीं कर सकते, क्योंकि मार्केट को देख के ही हमें ट्राई करना होगा। मार्केट अभी पीक पर है तो गाइज इतने ही शेयर ट्राई करें ताकि इन फ्यूचर अगर शेयर का प्राइस डाउन आए तो आपके पास इतने पैसे हों कि आप उसको एवरेज बना पाए। So thanks lot for watching this video. So please take care, please like, comment, share and subscribe. Thank you, take care.